Welcome to our channel mathematics success. हम लोग यहाँ पर दशमलव पद्धति द्विआधारी पद्धति में रूपांतरण देख रहे थे, ठीक है। ये मैंने समझा दिया था आपको, और यहाँ पॉइंट दशमलव वाला जो था ये मैंने कहा था आप देख लीजिएगा, बिल्कुल वैसे ही है, ठीक है। तो जिन्होंने, जिनको मतलब समझ में आ गया था तो ठीक है, नहीं आया था तो आप देख लेंगे, ठीक है। कैसे करना है इसको, तो ये देखिए, पहले आपको पॉइंट वाली नंबर लिख लेनी है, फिर क्या करना है, मल्टीप्लाई करो टू से, ठीक है। देखो टू फाइव ज़ा टेन का zero carry one, two seven ज़ा फोर्टीन वन, फिफ्टीन का five carry one, two eight ज़ा सिक्सटीन वन, सेवनटीन का seven carry one, two six ज़ा ट्वेल्व वन थर्टीन, थर्टीन का थ्री और वन किधर आएगा, पॉइंट के इधर आएगा, तो वो हमने यहाँ पे लिख लिया है, ठीक है। अब क्या करेंगे, फिर से टू से मल्टीप्लाई करना है, कब तक करना है, जब तक जीरो ना आ जाए, ठीक है। तो फिर से करो, टू जीरो ज़ा जीरो, टू फाइव ज़ा टेन का zero carry one, two seven ज़ा फोर्टीन वन, फिफ्टीन का five carry one, two three ज़ा सिक्स वन सेवन, ठीक है। यहाँ पे कुछ नहीं ना आया ना दशमलव के इधर, मतलब पॉइंट के इधर कुछ नहीं आया तो यहाँ जीरो लिख दिया, ठीक है। फिर हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे, two zero zero two zero zero, two five ज़ा टेन का zero carry one, two seven ज़ा फोर्टीन वन, फिफ्टीन का फाइव, ठीक है, या फिफ्टीन पूरा लिखो तो वन ये वाला दशमलव इधर वाला ये इधर लिख देंगे, ठीक है। अब देखो फिर टू से करो, सब जीरो जीरो आ जाएंगे, ठीक। अब जीरो जीरो आ गए तो हमको करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे जीरो आ गया वही रुक जाना है, और ये इसका याद है जब इसको लिखेंगे बाइनरी नंबर में ऐसे लिखेंगे, पॉइंट के इधर सारे नंबर, ये जो इतने नंबर आए थे इधर दशमलव के इधर, उनको हम पॉइंट के इधर लिख देंगे। इस टाइप से आपको करना है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, हेक्साडेसिमल संख्या पद्धति को उदाहरण से ही समझाइए और हेक्साडेसिमल के चार अंकों के समूह को विस्तार से समझाइए। तो कैसे समझेंगे इसको, हेक्साडेसिमल नंबर, हेक्साडेसिमल पद्धति में जीरो से पंद्रह अर्थात सोलह अंकों का उपयोग किया जाता है। इसमें जीरो से नौ के अंक और दस से पंद्रह को ए टू एफ अल्फ़ाबेट से निरूपित करते हैं, ठीक है। तो आगे देखते हैं, ठीक है। फिर क्या था, हेक्साडेसिमल संख्या को बाइनरी के चार अंकों के समूहों को से दर्शाया जाता है, ठीक है। जैसे हेक्साडेसिमल एक संख्या का बाइनरी मान जो है वो zero zero one zero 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 one है होता है, जिसका आधार सोलह होता है, और हेक्स हेक्साडेसिमल संख्या पद्धति में स्थानीय मान सोलह के गुणक में होता है। तो अभी आपको बताया जीरो से पंद्रह तक के नंबर कितने आ जाएंगे भाई, एक से पंद्रह तक पंद्रह, एक जीरो को मिला ले तो कुल सोलह नंबर हो गए, ठीक है। जीरो से नाइन तक के वन टू नाइन तो नाइन हो गए, जीरो को भी मिलाएंगे तो दस नंबर, इन्हीं का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे देखो, समझ लो यहाँ zero one two three four five six seven eight सोलह तक नंबर लिख लो, ठीक है। दशमलव में भी वही लिखना है जो नंबरिंग है, ठीक है। इधर ए बी सी डी लिख दिया, इसके बाद नौ के बाद, ठीक, यहाँ तक लिया, इधर पूरा पंद्रह तक लिखना है। अब देखो क्या करेंगे, ठीक, देखो ज़ीरो के लिए सब ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, वन के लिए वन आ गया। अब टू के लिए क्या आएगा, देखो टू के लिए क्या आएगा, टू वन ज़ा टू, ऐसे ही तो करते हैं, ज़ीरो कुछ बचा ही नहीं तो वन और ज़ीरो आ गया, ठीक है। इस वन को भी काउंट करते ना, कल बताया था वन ज़ीरो, ठीक। थ्री को करेंगे तो देखो टू से करो, ठीक, तुमको ये याद नहीं रखना है, ठीक है, ये याद नहीं कर पाओगे, इसको देख लोगे तो कायदे से मतलब वहाँ पे नहीं आता है, आ गया पेपर में तो भी कर लोगे। देखो टू वन ज़ा टू लगाया, वन बचा तो वन इधर लिख देना है, ठीक है। अब इस वाला जो वन होता है इसको भी काउंट करेंगे वन वन, ठीक है, ठीक। हमको चार नंबर में लिखना है चार टाइप से, तभी पहले दो में ज़ीरो लगा दिया, ठीक, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखो चौथा वाला, चौथा क्या है, चौथा क्या है, यहाँ पे टू से टू टू ज़ा फोर, ठीक है, कुछ नहीं बचा तो ज़ीरो। अब देखो टू वन ज़ा टू, ठीक है, इस वन को भी क्या करेंगे, काउंट करेंगे तो वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक, तो एक ज़ीरो के लिए मतलब पहले से ज़ीरो लगा देंगे चार नंबर बनाने के लिए, ठीक है, समझ में आया इतना। अब देखो इसी टाइप से पूरा लिखना है, ठीक, यहाँ तक। अब देखो तेरह का लिख के दिखा दे रहे हैं, आप फिर कर लेना। टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन बचा, टू थ्री ज़ा सिक्स, ज़ीरो बचा, टू वन ज़ा टू, वन बचा, फिर वन बार ही लगेगा, वन वन ज़ीरो वन, क्या है लिखा थर्टीन का, देखो वन वन ज़ीरो वन, ठीक है, ये हो गया थर्टीन, समझ में आ गया। तो इसी टाइप से आपको लिखना है, ये बहुत इजी है। हेक्साडेसिमल को दशमलव में और दशमलव को हेक्साडेसिमल में रूपांतरण सही दर्शाइए। तो ये टेबल कितनी इजी हो गई अब आपके लिए बनाना पेपर में, है ना। आ गया बढ़िया, एक पन्ना का तो टेबल ही बन जाएगा, हम्म, एक पन्ने में लिख देना, एक दो पन्ने में। हम्म, ये बहुत अच्छी यूनिट है, मतलब बहुत इजी है, आप बहुत अच्छे से इसको तैयार कर सकते हैं। दशमलव को हेक्साडेसिमल में रूपांतरण करने के लिए दशमलव आधारित संख्या को 16 के द्वारा तब तक विभाजित करते हैं जब तक कि भागफल 16 से कम ना हो जाए, ठीक है। कब तक विभाजित करेंगे, जब तक भागफल 16 से कम ना आ जाए। जैसे यहाँ पे करो, ठीक है, यहाँ से 16 से डिवाइड किया, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, बचा टू, इधर चला गया, ठीक है, सॉरी थर्टी टू बचा फोर, इधर चला गया सिक्सटीन, कितनी बार टेबल लगेगा, थ्री बार लगेगा, कितना होता है सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी टू ही तो आएगा, हाँ चालीस, ठीक है, तो बचा कितना, ठीक, तो वही लिखना है, वन वन बच जाएगा, फिर लगेगा ही नहीं, वन बार ही लगेगा, ठीक है, तब तक विभाजित करना है जब तक आपको कैरी से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, उसके बाद लगाओ ही ना, ठीक, तो वन बचेगा, इतना आपका हो जाएगा। तो इसको क्या लिखेंगे आप, इधर चौदह बच रहा था, इधर सात, तो वही हमारा हो जाएगा। तो ठीक है, इतना क्लियर हो गया। वन ये वाला, अब वन बार ही लगेगा ना टेबल, तो ये सेवन बचा, इधर सिक्सटीन में से ट्वेंटी थ्री माइनस कर लो, सेवन बचा, तो ये वन और सेवन हमारा इसका हेक्साडेसिमल में रूपांतरण हो गया। तो अब समझ गए। अब दशमलव में कैसे करेंगे, दशमलव समझो टेन टेन सिक्सटीन दिया हुआ है तो आपको सिक्सटीन सिक्सटीन से आप समझ जाइए क्या करना है, हेक्साडेसिमल में चेंज करना है, ठीक है। या बेस टेन था या सिक्सटीन है, क्यों, क्योंकि ये हेक्साडेसिमल चेंज है। तो अब देखो इसको कैसे करना है, सिक्सटीन से हमको करना है तो कैसे करेंगे, आपको बताया था। अब जब देखो फाइव थ्री टू उसमें नंबर दी होती है तो तुम क्या मानते थे, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन। यहाँ पे क्या मानेंगे, क्योंकि हेक्साडेसिमल है तो हम क्या मानेंगे, यहाँ सिक्सटीन की पावर जीरो इसके पास और इसके पास सिक्सटीन की पावर वन, तो यहाँ नंबर दिया टेन, ठीक है। देखो एक मिनट, ठीक है, यहाँ नंबर दिया हुआ है क्या, यहाँ पे नंबर दिया हुआ टेन, ठीक, टेन नंबर दिया हुआ है। अब देखो यहाँ सिक्सटीन की पावर जीरो, यहाँ सिक्सटीन की पावर वन, मल्टीप्लाई करो, सिक्सटीन की किसी की भी पावर जीरो होती है वैल्यू हमेशा वन, वन की जीरो से मल्टीप्लाई वन होगी, ठीक है। देखो लिख के दिखाते हैं, टेन सिक्सटीन की पावर जीरो, सिक्सटीन की पावर वन, इसके नीचे तो जीरो की सिक्सटीन की पावर जीरो से मल्टीप्लाई प्लस वन की सिक्सटीन की पावर वन से, तो कितना आ जाएगा सिक्सटीन प्लस जीरो, क्योंकि जीरो से मल्टीप्लाई होगी किसी की तो सिक्सटीन की पावर जीरो वन, जीरो की मल्टीप्लाई वन से तो वन, तो ये आ जाएगा हमारा सिक्सटीन बेस टेन, ठीक है। तो इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। अगले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन थ्री डिस्कस करेंगे जो कि है हेक्साडेसिमल का द्विआधारी रूपांतरण और द्विआधारी का हेक्साडेसिमल में रूपांतरण प्रकार होगा, उदाहरण सहित बताना है, ठीक है। तो बहुत ईजी है ये, आप साथ साथ करते रहिएगा जिससे आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। वीडियो सब अगर अच्छा लगा है तो अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करेंगे, ठीक है। वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।